पिता और पुत्र और पुत्र आत्मग नाम पर आमेन सबों को जे एश्यू प्रभी एश्यू कृस्प में मेरे प्यारे भायों और बहनों आज हमारे मनन्चंदन का विशे है क्या हम अपने बच्चों को चर्च जाने से रोकते हैं आज हमने ये विशे इसलिए लिया कि हम देखते हैं कि धीरे धीरे बच्चों में प्रभु के प्रति, भक्ति और श्रदा कम होती जा रहियے उनको प्रभु के बारे में और प्रभु के प्रेम के बारे में कौन येश्यू है कलिसिया के बारे में संतों के बारे में प्रभु के दुखबोग के बारे में बाइबल के बारे में उनको ग्यान ही नहीं है क्योंकि हमारे पास में समय ही नहीं है मैं अकसर सुनता हूँ कि चर्च का समय सुबह साड़े साथ आठ बिजे का रहता मिस्सा बलिदान का तो लोग कहते इतनी जल्दी एक ही दिन तो मिलता है हमें संडे आराम करने का खेलने का इतनी जल्दी कौन चर्च जाता है कि चर्च का टाइम चेंज कर दो वो सारे विचार अलग-अलग आते हैं हमारे मन में लेकिन हम भूल जाते हैं कि साथ दिन के अंदर च्छ दिन तो आपके हैं और एक दिन के अंदर एक गंटा भी प्रवुका नहीं है च्छ दिन आप अपने काम काज में समय दे रहे हैं अपने परसणल अपने व्यक्तिगत कारी को समय दे रहे हैं, आप अपने चह दिन अपनी मोझबस्ति में हैं, अपनी इच्छा के अनुसार जी रहे हैं, किन्तू सातवा दिन विश्क्राम का जो दिन है, हमें चर्च में जो जाना है, उस वक्त हमारे मन में ये विचार आता है कि मैं चर्ष क्यूं जाओं, आज मैं चुट्टी कर लेता हूं चर्ष की, खेलने चल जाता हूं, गेम खेल लेता हूं, दोस्तों के साथ मैं पिकनिक चल जाता हूं, ये सबसे बड़ा अपराद है, और इन सब में हमारे माता पिता सय योग दे रहे हैं इस पाप को बढ़ाने में उनने इसेंके आशीरिवा से वंकित कर रहे हैं आप उन बच्चों में इसे का रेम का वीजबौिए आप उन्हें इसेंके वच्चन B BART में समझाइए जिसकी वजह से वह अपने जीवन में कभी भी निराश नहीं होंगे हताश नहीं होंगे आप उनके मन में प्रभु का बीच बोई आप उन्हें गेम में वेस्ट कर रहे हैं आज हम देखते एक छोटा सा बच्चा रोता है तुसको मोबाइल पकड़ा देते हैं कि मोबाइल से चुप हो जाएगा और देखते हैं मोबाइल से चुप हो रहा है यही शेतान हमारे जीवन में कारे कर रहा है हमें इश्वर से इश मत रोको क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन जैसे लोगों का है और वह बच्चों पर हात रखकर पांस चले गए स्वर्ग राज्य इन जैसे नन्ने बच्चों का है क्योंकि उनकी अंदर निस्वारत है उनमें किसी परकार का कपट नहीं है किसी परकार की चाला की नहीं है उनकी कि अंदर किसी परकार का पाप कारी नहीं कर रहा हैं किन्तुव आज हम उने पाप में डाल रहे हैं। हम आज मिस्वाइदान के बारे में, रोजरी के बारे में, प्रातनाओं के बारे में उने बताई लेना है, किस तरीके से एक वेदी सेवक कारी करता है, पवित्र वेदी क्या है, चर्च में हम किस तरीके से आना चाहिए, हमें जूते चपल कहां उतारने है, अपने साथ में वाइबल लाना है या नहीं, सब कुछ शिकाए जाता है, समे पर आना, किन्तु आज हम सब कुछ को साइड बे रखते हैं कौन जाएगा, क्या जरूरी है, चट जाने से क्या होता है आप ये भूल रहे हैं आपके द्वारा ये जो छोटे-छोटे पाप है ये कल आपके जीवन से आशिशों को दूर कर देगा आज अगर आप इश्वर को समय नहीं देंगे आपका बच्चा, आपकी बच्ची वह निराश हो जाएगी वह हताश हो जाएगी क्योंकि परिक्षा के समय वह गिर जाएगी वह तूर जाएगी, समभलने में उसका साथ कोई नहीं देगा मैंने देखा है, अक्सर एक्जाम में फेल होने पर बहुत सारे लोग हैं, जो आत्मत्या कर लेते हैं खुदकुशी कर लेते हैं किन्तु जो पवित्र वचन को पढ़ता है, वो कभी भी आत्मत्या नहीं करेगा क्योंकि प्रभु का वचन कहता है, यर्मिया उन्तिस ग्यारा चोदा मैंने तुमारे लिए एक यूजना निर्दारित कर रखी है तुमारे हित के लिए, तुमारे आशमय भविशे के लिए आज हम इश्र की यूजनों को नहीं समझते हैं कलिसिय क्योंकि क्लिसिय क्योंकि में स lenghtjak यहिं जाता है कि प्रभू में आगे कैसे बढ़ना जीवन की कटिनाई यों में हम कैसी तरीके से सामना करें वत्चन हमारा रख्चक है वत्चन हमारा कवस्च है चर्च में कोई भी गलत शिक्षा नहीं दी जाती है चर्च हमें मजबूत करता है वह प्रातना का मंदिर है वहाँ पे इश्वर की उपस्तिती है इश्वर चाता है कि मेरे बेटा और बेटी जीवन में कभी भी हतास नहो जीवन के हर एक मोड में आगे बढ़े उनकी खुशियां सदा बनी रहे उनके जीवन में अगर दुखदर है आप बच्पन से चर्च जाएंगे ना तो आपका जीवन बदल जाएगा आप कितनी भी बुरी परिस्तिती में क्यों ना हो आपका विश्वास इश्वर पर रहेगा आपका बरोसा डगमगाएगा नहीं अगर आप समय पर चर्च जाते हैं बच्पन से आपके अंदर प् आपका विश्वास डगमगाएगा नहीं इसलिए प्रभु आज शाफ साफ शब्दों में यह कहता है कि बच्पों को मेरे पास आने दो उन्हें मत रोको कई हम अपने बच्पों को प्रभु के पास जाने से रोक तो नहीं रहें आपको यह जानना है यह समझना है कई हम इस इश्र की यूजना से कहीं हम वन्चित तो नहीं कर रहें इसलिए आज इश्र हम सब को हर एक माताओं को हर एक पैरेंस को प्रभु कह रहा है बच्चों को मेरे पास आने से मत रोको संडे का दिन अगर चर्च का है तो चर्च का ही रहेगा अगर मिस्वालितान के बाद में या मिस्वालितान से पहले अगर उनके लिए केटेगरिजाम वह तो कैतलिक चर्च जिसमें वह कलीशिया की शिक्षाएं सिखाते हैं उन्हें समय दीजी उन्हें बेजिए आप छे दीन उनको खेलने का मौका दीजी लेकिन सात्वे दिन कम से कम आप उन्हें चर्च जाने दीजी और चर्च जाने के लिए आप जोर दीजिए और साथ में आप भी जाएए जब आप भी जाएंगे आपके परिवार में आश्चिस आएगी आप भी वश्बूत होंगे आपको देखकर आपका बच्चा आगे बढ़ेगा वचन कहता है फल से पेड़ की पहचान होती है कि अच्छा फल है या बुरा फल है अच्छा पेड़ है या बुरा पेड़ है इसलिए बच्चों का भुश्य आपके हातों में हैं कि आप अपने बच्चों को आगे बढ़ाना चाते हैं या उनको उनके जीवन में ऐसा फल होने देना चाते हैं जीवन के कटिन से कटिन स से रोका वजीवन में कुछ नहीं कर पाएंगे वजीवन में अताश हो जाएंगे इसलिए मेरे प्यारे भाईयों और मैं सभी माता पिताओं से आगरह करता हूं बच्चों को बाइबल पढ़ाईए बच्चों को प्रभु के बारे में बताईए प्रभु के बारे में शिक्ष HOW आज कितने सारे बच्चे हैं जो कार्टूं देखते हैं उनको वो सारे एनिमेशन से कार्टूं है जो प्रभू पर आधारित है वाइबल स्ट्वी कहाँड nee आप उनको दिखाईए, वह जान पाएंगे कि प्रभु बच्चों से कितना प्रेम करता है। प्रभु ने हमारे लिए क्या क्या किया है, हमारी उत्पती कैसे हुई है, हमारा भविश्य इश्वर के हातों में कैसे है, प्रिश्य ने लोगों का जीवन कैसे बदला है, दुख के समय में हमें क्या करना चाहिए, इसलिए मैं आप सबी से निवेदन करूंगा, अपने बच्चों को चर्च जाने से मत रोकें, समय पर उनको चर्च ले जाईए और आप भी उनके साथ में चर्च में भाग लीजे, प जाईए फिल्पपार में चर्च जाईए ते रिवेदन करूंगा भी इसलिए चाहिए, चैसे बच्च चाहिए, जाईए झावांड़ेँ, ते लिजए ठाने से अनके से बच्च लेए, जहाईए, इस बोग्च बढ़र रश्यों करूंगाई है, दूने, ते और रचिताए